दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लागते रहते हैं नए ने बिजनस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए तो नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हो हमारा चैनल जिसमें हम आपके लिए नए ने बिजनस आइडियाज लेके आते हैं तो आज का बिजनस आइडिया एक ऐसा बिजनस है जिसे आप अपने घर से भी शुरू करके असानी से काफी पैसा कमा सकते हो यह बिजनस एक लगूद द्योग बिजनस है जिसमें आपको ना जादा इंवेस्टमेंट चाहिए ना जादा स्पेस चाहिए ना ही कोई आपको कोई एक्सपीरियंस चाहिए इसे आप असानी से जब मरजी शुरू कर सकते हैं साल भर चलने वाला यह बिजनस जिसके बारे में हम आपको आज बताने वाले हैं तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और कोई भी पॉइंट बीच में से स्किप ना करें क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदमन होने वाली है तो दोस्तों यह जो बिजनस हम आपके लिए लेके आए हैं यह आप ऐस अस्टार्टर बिजनस इससे शुरू कर सकते हैं और यह स्मॉल बिजनस में आता है तो यह बिजनस है नोटबुक मैनुफेक्शरिंग बिजनस मदलब नोटबुक, रिजिस्टर, कॉपी, किताब बनाने का बिजनस सबी तरह का इससे आप कॉपी, रिजिस्टर बना सकते हैं तो चलिए बताते हैं कि इसमें रोव मटील किया यूज होता है और मेन॥ेक्शरिंग कैसे होता है और प्रॉफिट मार्जन क्या kya होते हैं तो दोस्तों सबसे पहले इसमें आपको चाहिए होता है पेपर और इसका ओपर वाला टाइटल गता जिसमें आपका नाम और आपका ब्रैंडिंग वगारा लिखा होता है तो जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि यह है paper के sample और यह है आपका title का sample तो इसमें आपको basic requirement यह दोनों चीजों का होता है आपका paper जितने मर्जी GSM का हो सकता है जैसा जैसे इसका quality बढ़ता जाता है वैसे वैसे इसका rate भी बढ़ता है नॉर्मली यह जो paper का quality है यह आपको 50 से 52 से 60 रुपी के बीच मिल जाता है तो अगर इसका title का बात करते हैं हम जिसमें उपर आपका branding और नाम वगयरा लिखा होता है तो यह title आपको तकरीबन जो छोटी copy का होता है वो 1.5 रुपे से लेके 2 रुपे तक का बढ़ता है और A4 notebook जो बड़ा register है उसका आपका तकरीबन 3 रुपे के आसपास बढ़ता है जैसे जैसे आपका यह बढ़ता जाता है size notebook का वैसे वैसे इसका rate भी बढ़ता है आपका quality के साब से भी इसका rate सारा vary करता है आप जैसे का भी इसका printing करवाना चाहते हैं वैसे का इसमें printing हो जाता है इसका paper का बात करें तो paper में जैसे आपका single line होता है double line होता है three nine होता है आपका math वाला line होता है वो सारे इसमें printing हो जाते हैं आप जैसे का भी printing चाहोगे आपको वैसे का market से available हो जाएगा और इसका raw material easily हर जगा available है ये नहीं कि ये आपको किसी particular city में मिलेगा या कहीं जगा सस्ता मिलेगा इसे आप हर जगा खरीज सकते हैं और ये video end तक ज़रूर देखें क्योंकि हम इस video के end में आपको raw material और machinery के supplier का भी सारा contact देंगे कि आप किन से खरीज सकते हैं और किन से आपको सस्ते rate में मिलेगा तो चलिए अब देखते हैं इसके manufacturing process के बारी में कि notebook बनता कैसे है कैसे इसका production होता है क्या क्या चीजे इसमें requirement होती है production के लिए और कैसे इसको accurately हम product बना सकते हैं तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक fully automatic model जिसमें आपका 3-in-1 machine है जिसमें stitching, folding और squaring होता है मदलब आपका notebook पे ले stitch होगा stitching के बाद उसका back square folding होगा और end में उसका back square होगा back square होने के बाद आपका end में cutting process आएगा cutting में जिसमें आपके notebook का finishing आएगा और end में आपका shrink wrapping होगा जिसमें आप notebook pack कर सकते हो और end में आपका product त्यार होगा तो चलिए देखते हैं कि कैसे manufacturing होती है कुछ जैसा कि आप देख रहे हैं यह है हमारा fully automatic 3-in-1 notebook stitching, folding and squaring machine इसमें सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका program कैसे work करता है fully automatic touchscreen model है यह इसमें आपने notebook का size कितने कितने centimeter में मुझे pinch चाहिए कितना मुझे fold चाहिए कितनी speed चाहिए edge squaring कितने में चाहिए मुझे वो सारा आप setting कर सकते हो जैसे कि आप front screen में देख रहे हो इसमें सारे features available है आप इसमें setting अपने हिसाब से करके accurately notebook को produce कर सकते हो इसमें आपको accurate काफी product रहते हैं आपको कोई भी मदलब आपको इसमें कोई भी accurate labor की जूरुरत नहीं है normal आदमी कोई भी इसमें काम कर सकता है और easily कर सकता है बिना कुछ ज़्यादा सीके भी तो जैसे यह देख रहे हैं कि हम इसमें सारा program setting कर सकते हैं और देखे कैसे भी program set हो रहा है तो चली अब देखते हैं इसमें manufacturing कैसे होता है हमने सबसे पहले notebook को एकठा इस table पे रख देना है टेबल के पर रखने के बाद एक एक करके हम notebook को आगे आगे दखेलते जाएंगे यह automatically pinning station पे जाएगा notebook को लेके और उसके बाद folding station पे जाएगा और end पे आपका squaring station से बाहर निकल के आपका notebook produce हो जाएगा तो जैसे कि आप देख रहे हैं जैसे हम आपका प्रोसेस start करते हैं तो यह automatically notebooks को आगे लेके जाएगा आगे ले जाने के बाद यह automatically जितने जितने centimeter आपने डाले हो गए उतने-उतने centimeter पर ही आपका pinning होगा pinning होने के बाद आपका automatically यह folding station में जाएगा folding station के बाद end मे आपका back square होगा तो देखते हैं आपके कैसे इसका मशीन वर्क करता है करता है झाल झाल जैसा कि आप में देखिया कि यह था फुली ओी ओटमेटिक मेशीन जिसमें आपका नोटबूक सारा तेयार होके बाहर आता है और सिर्फ इसमें आपका로 कर department cutting एक प्रीशन से था तो अब यह जाते हैं कुंसरे जाथे हम कर्टिंग स्टेशन में करता है इसमें आपके सेफटी सेंसर होते हैं हाथ आगे ओ तो मशीन नहीं चलता जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में इसमें कठी हो रहा है कैसे कैसे क्या क्या प्रोसेस इंवल्व होते हैं और क्या क्या बटन दबाग कर आपका कटिंग का प्रोसेस कंप्रीट होता है तो जैसे आपने देखा कि कटिंग करने के बाद कैसे इसका फिनिशिंग बढ़िया आ जाता है नोटबुक का और सिंगल सिंगल में कैसे कनवर्ट होता है तो अभी इसका प्रोसेस आता है नोटबुक्स को पैक करने का पैकिंग का प्रोसेस होता है कि इसको लैमिनेशन वाली रैपिंग करने का आप पांच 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 शेशे नोटबुक को एकठा इस श्रिंक रैपिंग मशीन में रखके पैक कर सकते हो इससे ये होता है कि तो ज्यादा तर जो इस मशीन का यूज़ करके अपने नोट्बुक को रैप करके ही अपने स्टॉक में मेंटेन करते हैं तो दोस्तों ये अपने वीडियो देखी है नोट्बुक मैनुफेक्शरिंग बिजनस के बारे में बहुत ही easy business है असानी से आप शुरू कर सकते हैं आप इसमें जिसना भी आपका investment है उसके हिसाब से शुरू कर सकते हैं manufacturer के पास छोटे से लेके बड़े तक सारी machines है अगर आपका budget कम है तो आप इसे कम budget में शुरू कर सकते हैं और अगर आपका budget जादा है तो आप fully automatic machines लेके जादा accuracy और high production के साथ इस business को शुरू कर सकते हैं और जादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो अगर आप इन machines और raw material को purchase करना चाहते हैं तो screen पे दिये गए numbers पे contact कर सकते हैं और इनसे machines purchase करके अपने business को असानी से शुरू कर सकते हैं business शुरू करने की proper guidance इनके दवारा दी जाएगी और कैसे कैसे business करना है उसके लिए सारा availability भी ये provide करवाएगी तो ये था आज का वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा तो like और comment जरूर करें और हमारे चैनल को subscribe कर लें क्योंकि हम नए नए business ideas लेकर आते रहते हैं